हाँ स्टूडेंट्स वेलकम बेक ट्यू और बच्चो आज की ये वीडियो है इसमें हम बात करने वाले हैं कि जो समर विकेशन हैं आपकी वो आखिर क्यों नहीं की जा रही हैं या कोई चांसिज है उसके या नहीं है आपको कितने दिन की जो समर विकेशन है वो मिलेंगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी आउन कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए तो देखे सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपकी समर विकेशन क्यों नहीं की गई जो हमारी क्लास है अप्टू नाइन्थ क्ल क्लास तक हमारा टाइमली जो रिजल्ट है वो आ चुका है बच्चों को रिजल्ट मिल चुका है लेकिन उनका यहां पर चल रहा है मिशन बुनियाद सभी बच्चे जानते हैं कोवीड टाइम में जो ऑनलाइन एजुकेशन चला था उसमें बहुत सारे बच्चों के पास ज लगाई जा रही हैं समर कैम्प अपका लगाया जा रहा है आपकी एक्टिवीटीज कराई जा रही है secondly जो हम बात करें बहुत सारे बच्चों की जो कमेंट आ रहे हैं कि हम समर विकेशन मिलेंगी या नहीं मिलेंगी तो अभी तक ऐसा कोई सर्कुलर नहीं है जिसके तहट हम यह कह सके हैं कि आपकी छुटियां जो है वो 18 जून से पहले होंगी यानि आपकी क्लासिस जो है वो 15 जून तक रहेंगी वैसे स्कूल 18 जून तक उपन रहेंगे तो 15 जून तक आपकी क्लासिस रहेंगी उसके बाद जो है आपको छुटियां मिलेंगी यानि लगबग 15 डेज की छुटियां आपको मिलेंगी अगर हम यहाँ पे देखें तो जो बच्चे अभी 10th में आए हैं जो बच्चे अभी 12th में आए हैं उनकी proper syllabus करवाया जा रहा है क्योंकि CBSC का अगर हम देखें syllabus जो 22-23 session के लिए आया है तो वो पूरा syllabus है proper syllabus है उसमें से ऐसा कोई portion इतना ज्यादा delete नहीं है कि अगर session का time की अ school जो है वो close कर दिये जाएं कि syllabus जो है वो पूरा हो जाएगा यानि syllabus आपका उतना ही है और आपके days जो है वो कम है इसलिए यहाँ पे working days बढ़ाने की बात की गई है अब बहुत सारे बच्चे जो है वो डैली से बिलॉंग नहीं करते वो कई जो यूपी है बिहार है आउट पेशली वो उन बच्चों को साथ नहीं लेकर जाना चाहते इससे वो अपने घर भी नहीं जा पा रहे हैं और यही कारण है कि जो पेरेंट्स है उन्होंने केश्रिवाल सरकार से अपील भी की थी गुहार लगाई थी कि जो summer vacation है बच्चों की वो की जाएं क्योंकि गर्मी भी बहुत ज्यादा है और बहुत ज्यादा जो है गर्मी को देखते हुए yellow alert भी किया गया और यह एक request भी की गई कि अब तो छुटी कर दी जाए बट अभी तक government की तरफ से DOE department की तरफ से अभी तक ऐसा कोई circular या ऐसी कोई information नहीं आई है कि बच्चों के school जो है वो बंद क के जाएंगे working days उनके कम के जाएंगे इसके बारे में अगर हम देखें तो देखें एक यहाँ पर newspaper की जो news है ठीक है डैली स्कूल students likely to get only 15 days of summer vacation in 2022 नो वाई clear तो यह दी गई है इसमें clear बताया गया है कि जो छुटें रहेंगे वो approximately 15 days की summer holidays रहेंगी this year to make the loss of academic academic में जो loss हुआ है उसको यहाँ पर fill करने के लिए जो gap है उसको fill करने के लिए यहाँ पर यह news दी गई है as Delhi summer vacation 2022 ठीक है की brutal heat wave है लेकिन फिर भी जो capital है उसमें किसी तरह की जो holiday है वो government की तरफ से अभी कोई इस तरह की पहले plan नहीं की गई है so इसी लिए जो government है Delhi government plan किया है to extend the number of working days for students till June 18 to raise the loss of academic cause due to the COVID-19 pandemic ठीक है so this means that school students might get only 15 days of summer holidays तो अलग बग केवल 15 days की जो summer holidays है वो ही आपको मिलेंगी और इसमें अगर हम देखे तो अगर 10th 12th की classes नहीं होती है तो I think उन बच्चों का ज़्यादा loss हो जाएगा क्योंकि उनका result अभी जो है आया है उसके बाद जो syllabus है वो उनको cover करना है so उसके लिए उस चीज़ को focus करते हुए ही ये working days उनके लिए भी बढ़ाये गई है लेकिन ये पहले जो classes होती थी ना ये 30th में तक होती थी पहले भी extra classes लगाई जाती थी लेकिन इस बार गर्मी भी बहुत ज्यादा है ठीक है so जो DOE है उन्होंने classes जो conduct की है during summer is a must for all schools in order to make up for the loss of learning caused by the COVID-19 pandemic which resulted in the closure of school for 2 years तो उस 2 years को gap को fill करने के लिए यहाँ पे classes जो है वो लगाई गई है और साथ ही साथ अगर एक और चीज़ हम देखे सबसे important 10th और 12th के जो अभी current जो 10th के exam ज़स्त अभी जो finish हुए है और जो 12th के exam जो चल रहे हैं तो उसको देखते भी school बंद नहीं हो सकते थे, board के exam थे so teachers को तो school वैसे भी जाना था और secondly जो हम देखे 10th 12th के classes के लिए जाना था और अगर covid-19 जो हमारा जो loss हुआ है उस during online classes का तो उस को gap को fill करने के लिए mission बुनियाद की जो classes है वो आपकी यहाँ पर लगाई गई है तो यही कुछ कारण है जिनके कारण जो classes है वो continue की जा रही है school वो summer holidays declare कर दी गई है आपका जो calendar आया था उसमें भी declared holidays summer holidays उसी date से है लेकिन holidays basic declare है लेकिन school as it is चल रहा है सारी classes आ रही है तो केवल और केवल जो learning gap है उसको fill करने के लिए so अभी तक यही है कि जो holidays है वो आपकी last 15 days तक ही रहेंगी इस बार and कोई ऐसा अभी तक कुछ circular नजर नहीं आ रहा है किसे पहले कुछ आपकी holidays जो है वो declare की जाएंगी और जैसे ही कोई circular आता है students तो आपके साथ जरूर से share कर दिया जाएगा and I hope कि आप लोग सब बच्चे स्कूल जा रहे हैं और अपना ध्यान भी रख रहे हैं water bottle है आपकी और जो भी requirement है like आपको समय समय पर बीच भीच में school में भी पानी पीते रहना चाहिए और जो शिकंची है उसका आपको जादा से जादा using करना चाहिए और अपने सिर को धूप से जब आप स्कूल से जाते हो समिछ जादा धूप होती है तो अपने सिर को धक्के रखे ताकि आपका धूप से बचाओ हो सके क्योंकि आपके लिए classes भी ज़रूरी है लेकिन उसे भी ज़्यादा ज़रूरी आपकी health है जो बहुत matter करती है अम्रेला का यूज कीचिए अगर आप पैदल आते हैं तो इन चीजों का बहुत ध्यान रखते हुए आप अपना ध्यान रखते हुए स्कूल में अपनी study continue कीचिए happy learning and thanks for watching have a nice day